इज़राइल का हमेशा दावा रहा है कि hamas अपने कोर एरियाज को या ऑपरेशंस को रिहायशी इलाकों में रख रहा है ताकि वो उसको वो वहां पर जो आम नागरिक हैं और रिहायशी इलाकों में अपने आप को ढाल बनाकर और आम नागरिकों को ढाल बनाकर अपने ऑपरेशंस कंडक्ट कर रहा है। तो गलती किसकी है, hamas की कि आईडीएफ की, यह प्रश्न पूछा जा रहा है। अब जबलिया में आईडीएफ क्या कह रहा है, चलिए इस पहले सीधा नीरज के पास चलते हैं। नीरज बताइए, आप गाजा बॉर्डर पर खड़े हैं। जी नीरज बताइए, क्या वहां पर मिसाइल की फायरिंग हो रही है?
देखिए बिल्कुल
जी
देखिए बिल्कुल आनंद, इसीलिए आपको हमने बुलाया है। देखिए एक अभी हमला किया गया है, हवाई हमला सामने आपको दिख रहा होगा गाजा के आसमान पे। धीरे धीरे वो चमकीला सा जो आपको वीडियो दिख रहा है सामने में, वो गाजा के आसमान पे बेट हनून, बेट लहिया और जबालिया, उसके इन पेड़ की आड़ में जबालिया है।
हम्म
अभी यहां से बताना बहुत मुश्किल है, लेकिन सामने में बेट हनून, बेट लहिया, जबालिया और गाजा सिटी सेंटर है। और देखिए अभी एक ऊपर से हमला किया गया, वो धीरे धीरे रात में भी इस तरह से हमला होता है। धुएं का गुबार आप देख रहे हैं, उसके ऊपर में चमकीला वो दिख रहा है और नीचे आ रहा है। किसी शहर पे ही वो नीचे आता है और नीचे वो हमला करता है और फिर आपको धुआं उठता दिखेगा। पूरे गाजा के आसमान में आपको इस वक्त धुआं दिख रहा है। हमारे कैमरे पर कितना कैच हो पा रहा है वहां, ये हमारे लिए मुश्किल होगा बताना, लेकिन लगातार हमले हो रहे हैं।
हम्म तस्वीरें दिख रही हैं।
News18 दिख रही है बिल्कुल। देखिए पूरा आसमान जो है गाजा का वो इस वक्त धुएं से भरा पड़ा है। शहर आपको दिख रहे हैं, उसमें बेट हनून है जो कि सबसे उत्तर में, बेट लहिया है जो कि उसके बाद है, ज-, जबालिया जिसका जिक्र कर रहे हो वो मिडिल में है, गाजा सिटी सेंटर बाईं तरफ है। बाईं तरफ थोड़ा दिखाइएगा करम सिंह, ये देखिए। और ये सामने में अभी धुआं उठा है वो आपको दिखाते हैं। ये सामने में करम जी, ये सामने में देखिए जहां अभी हमला हुआ वहां धुआं देख रहे होंगे आप। जो शहर है, रिहायशी इलाके हैं आनंद, वहां से आपको हम तस्वीरें दिखा रहे हैं लगातार। और एक बड़ा हमला हुआ है अभी, देखिए एक बड़ा हमला सामने में करम आपको दिखाएंगे। ये हमें दिख रहा है, वो हम कैमरे से वहां पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत धुआं उठा है अभी अभी। News18 इंडिया आपको लगातार गाजा बॉर्डर से गाजा की सीमा के अंदर जो शहरें हैं, बेट लहिया हो, बेट हनून हो, जबालिया हो, जबालिया शहर भी और जबालिया एक रिफ्यूजी कैंप है, दूसरा सबसे बड़ा रिफ्यूजी कैंप है। और वो धुआं देख रहे हैं करम सिंह, वो हमारे कैमरे पे जा रहे हैं, बता रहे हैं करम जी कि वो जा रहे हैं।
हम्म जी।
देखिए बड़ा धुएं का गुबार रिहायशी इलाके से उठा है आनंद, और लगातार उत्तरी गाजा पे हमला हो रहा है। जबालिया एक शहर भी है, जबालिया एक रिफ्यूजी कैंप भी है, सबसे उत्तर में ये रिफ्यूजी कैंप है और उन पूरे इलाके में हमला हो रहा है। जबालिया रिफ्यूजी कैंप पर हमले को लेकर दोनों तरफ से अलग-अलग दलीलें दी जा रही है। अभी मरने वालों का आंकड़ा नहीं पता है, लेकिन लगातार उत्तरी गाजा के इलाके में हमला हो रहा है।
हम्म
News18 इंडिया आपको धुएं का गुबार और अभी थोड़ी देर पहले जो चमकीला आसमान में चमकीले वीडियो आपको दिखा रहे थे, वो लगातार हमले की तस्वीरें हैं, हवाई हमला हो रहा है और नीचे जो ट्रूप है जमीन पे उनसे कोऑर्डिनेट करके इजराइल एयरफोर्स के जवान लगातार बमबाजी कर रहे हैं।
जी।
देखिए अभी थोड़ी देर पहले आनंद वो पूरा रिहायशी इलाका आपको दिख रहा था हमारे कैमरे पर, लेकिन धुएं के गुबार की वजह से पीछे का इलाका ढक गया है। आप देख सकते हैं इस तरह से दिन भर यहाँ रात भर हमले हो रहे हैं।
जी।
लेकिन कल जबालिया पे हमले के बाद थोड़ी देर तक यहाँ शांत हुआ था, हम दो घंटे तक रुके हुए थे, लेकिन बहुत ज़्यादा बमबारी गोलेबाजी नहीं हो रही थी। लेकिन आज सुबह से फिर News18 इंडिया आपको तस्वीरें दिखा रहा है कि लगातार उत्तरी गाजा के इलाके में बमबारी, गोलेबाजी और हवाई हमले किए जा रहे हैं। जी आनंद।
जी नीरज, आप जो बता रहे थे ये हमने देखा लाइव, आप ये तस्वीरें हमें दिखा रहे हैं और आपके वीजे करम सिंह ने कैच किया कि कैसे ये मिसाइल नीचे उतरता है और फिर जैसे पिन पॉइंटेड स्ट्राइक्स किए जा रहे हैं और धुएं का गुबार उठ रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं आप ये भी बता सकते हैं कि कब कितने बजे से आज सुबह ये अटैक शुरू हुए हैं? आप इसी पोजीशन पे थे कि अभी पहुंचे और ये अभी फ्रेश अटैक्स, एक और एक बराज ऑफ अटैक्स आईडीएफ की तरफ से किया जा रहा है?
देखिए आनंद, बीच बीच में अटैक होता है लगातार, रात में हो दिन में हो।
हम्म जी।
रात के 12-1 बजे तक, अगर यहाँ के लोकल टाइम भारतीय समय के मुताबिक साढ़े तीन चार बजे तक ये अटैक आमतौर पे ज़्यादा होते हैं। फिर रात में थोड़ा शांत होता है, लेकिन सुबह से पाँच छः बजे से लोकल टाइम के मुताबिक एक एक हमला होता है। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले, हम यहाँ आधे घंटे पहले आए थे, लेकिन पंद्रह मिनट से लगातार हमले हो रहे हैं और आवाज हमें लगातार आ रही है। और जैसे जैसे हमला रुकता है, जो पूरा शहर है वो हमें दिखने लगता है। और जब हमला तेज होता है तो धुएं के गुबार, धूल के गुबार से, क्योंकि जब बम गिरता है तो धूल का गुबार बनता है।
जी।
और अभी भी जहां हम आपको दिखा रहे थे बड़ा गुबार आपको दिख रहा था, वहां की तस्वीरें करम आपको दिखा रहे हैं, वहां अभी भी धुआं दिख रहा है, पूरा धूल का गुबार दिख रहा है।
तो जब ये हवा में मिसाइल आती है आपको आवाज आती है? आवा, आवाज के बाद आप मिसाइल को स्पॉट कर पाते हैं। और ये जो आपने तीन जगह दिखाई, जबेलिया बीच में है, लेफ्ट और राइट में भी अलग अलग गाजा के लोकेशंस हैं, क्या पर्टिकुलर एरिया पर स्ट्राइक्स किए जा रहे हैं?
देखिए बिल्कुल पर्टिकुलर एरिया पे स्ट्राइक किए जा रहे हैं, लेकिन जब हमला होता है आतंकवादी छुपे होते हैं, इजराइल की डिफेंस फोर्सेस का ये तर्क है कि जब हमला होता है जहां छिपे होते हैं वहां नागरिक भी हो सकते हैं, इसीलिए बार बार ये कहा जा रहा है कि उत्तर गाजा को छोड़ के आप दक्षिण गाजा की तरफ जाइए।
हम्म
तो ये पहले आपको ऊपर में अभी नहीं दिख रहा है, लेकिन जेट, फाइटर जेट आपको ऊपर में देखने को मिल जाएंगे।
हम्म
ड्रोन लगातार निगरानी करते रहते हैं, अभी हमें नहीं दिखा है, थोड़ी देर बाद आवाजें आने लगती है, तोप और टैंक की आवाज लगातार हमें मिल रही है। अभी आपको देखिए अभी आवाज आई, तो इस तरह से लगातार हमला हो रहा है आनंद।
हाँ।
और उत्तर गाजा फोकस है, दक्षिण गाजा में भी धीरे धीरे आईडीएफ के फोर्सेस दिखा रहे हैं। अभी एक बार फिर तस्वीरें आपको दिखा दें, हम News18 इंडिया पे लगातार अब देखिए वहां जो धूल का गुबार आपने देखा था, अभी थोड़ा सा हमला शांत हुआ।
अब ये धमाके कहां से आ रहे हैं?
ये धमाके आ रहे हैं, यहाँ बगल में एक वॉर फ्रंटलाइन जोन है, वहां जाने की इजाजत नहीं, वहां से तोप टैंक से हमला किया जा रहा है। ये सामने में हवाई जे, जेट से भी हमला होता है, तोप टैंक से भी हमले किया जाते हैं। ज्यादा टैंक से हमले होते हैं जो नजदीक में टैंक पहुंच जाते हैं, क्योंकि तोप से वहां से हमले होते हैं जो कि इजराइल की सीमा के अंदर है।
हम्म
टैंक इजराइल गाजा की सीमा के अंदर घुस गए हैं और पूरी ट्रूप्स जो है इजराइल की वो भी अंदर पहुंची हुई है। ये जितने शहर हैं आनंद, अभी आप हमारे कैमरे पर दिख रहे हैं, धुआं दिख रहा है, गुब्बार दिख रहा है, ये सारे जो शहर हैं इजराइल की सेना से घिरा हुआ तो नहीं कह सकते क्योंकि दूसरी तरफ भूमध्य सागर है, लेकिन आप ये जरूर कह सकते हैं कि सी बना लिया, सी आकार की, अगर इंग्लिश अल्फाबेट की बात करें तो सी आकार की आकृति बना लिया।
जी। जी। तो यानी उत्तरी उत्तरी गाजा उत्तरी गाजा और आ, आ, प, पूर्वी गाजा को पूरी तरह से घेर लिया गया है।
इधर से।
अब जैसे नीरज हमें लाइव रिपोर्ट दे रहे थे, आपने देखा मिसाइल स्ट्राइक हुआ और पिन पॉइंटेड एक जगह गिरा और जो वहां धमाका होता है तो धूल चारों तरफ होती है, लेकिन स्ट्राइक पिन पॉइंटेड है, ये आईडीएफ का कहना है।